नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते है तो चैनल अनमोल जानकारी को सबस्क्राइब जरूर करियेगा का यह दोस्तों बाद मास्की पूर्निमा से पित्रिपक्ष शुरू हो जाते है जो आश्विन मास्की अमावस्या पर समाप्थ होते है पित्रिपक्ष पर पूरवजों के लिए श्राद कर्म किया जाता है इन दिनों में पिंटदान तरपन हवन और अंदान मुख्य होते है यह दिन पित्रों को समर्पित होते है ऐसी मानेता है कि जो लोग पित्रिपक्ष में पूरवजों का तरपन नहीं करते उन्हें पित्र दोश लगता है राध के बाद ही पित्रिदोश से मुक्ती मिलती है, श्राध से पित्रों को शांती मिलती है, वे प्रसन होते है और उनका आशीरवाद परिवार को प्राप्थ होता है, जिस किसी के परिजन चाहे वह विवाहित हो या अविवाहित बच्चा हो या बुजुर्ग स्त्री हो या पुरुष जिनकी मृत्यू हो चुकी है उन्हें पितर कहा जाता है पित्रिपक्ष में मृत्यू लोग से पीतल पृत्वी पर आते है और अपने परिवार के लोगों को आशीरवाद देते है पित्रिपक्ष में पित्रों की आत्मा की शांती के लिए तरपंग किया जाता है पित्रों के प्रसन होने पर घर में सुख शांती आती है ऐसी माननेता है कि श्राध पक्ष में यम्राज मृत जीवों को मुक्त कर देते है ताकि वे अपने परिजनों के यहाँ जाकर तरपंग रहें करें और पूरे परिवार को आशीर वाद दे कर जाए श्राध की उत्पत्ती श्रद्धा से हुई है यानि कि अपने पित्रों के प्रती सची श्रद्धा रखने का पर्व ही पित्रिपक्ष है श्राध पक्ष है दुनिया से विदा हो चुके पित्रों की आत्मा की त्रिप्ती के लिए सच्ची भावना के साथ जो तर्पन किया जाता है बस उसे श्राध कहते है पित्रिपक्ष में कब करें किसका श्राध शास्त्रों के अनुसार पित्रिपक्ष में अपने घर के सभी द अगर आप अपने दिवंगत लोगों की मृत्यू तिथी के बारे में नहीं जानते हैं, तो आप उनका श्राद सर्वपित्री अमावस्या के दिन ही करें अगर आपके घर में जिन लोगों की संख्या सामाने मृत्यू चतुर्दशी तिथी को हुई हो आपको उनका श्राद च जिन लोगों की भी होते हैं। किया जाता है दोस्तों जिन परिजनों को अकाल मृत्यू प्राप्थ हुई है जैसे कि शस्त्र का हक आत्मेहित्य बीच और दुरघटना आदी से मृत लोगों का श्राध चतुर्द शीतिति पर ही किया जाता है पित्रिपक्ष में श्राध और तरपन पूरे विधिविधान से करना चाहिए शास्त्रों में कुछ ऐसे कारे बताए गए है जिन्हें पित्रिपक्ष के दौरान भूल कर भी नहीं करना चाहिए अगर यह कारे आप करते है तो आपके पित्रों आपसे नाराज हो जाएंगे और आपके श्राध और तरपन को स्वीकार नहीं करेंगे तो आए जानते है कि पित्रिपक्ष के दौरान कौन से ऐसे काम है जिन्हें भूल कर भी नहीं करना चाहिए लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते है कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को शेयर कर दीजिये काया और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएए का पित्रिपक्ष में पित्रों की पूजा के दौरान यानि की श्राध तरपन के दौरान खास ध्यान रखने की बात यह है कि पूजा में लोहे के बरतनों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए ऐसी माननेता है कि पित्रिपक्ष के दौरान लोहे के बरतन का इस्तेमाल करने से परिवार पर इसका अशुप प्रभाव परता है इसलिए इस दौरान विशेश रूप से तांबे अन्य धातु के बने बरतनों का ही इस्तेमाल करे भूल कर भी लोहे के बरतन का इस्तेमाल ना करे पित्रपक्ष के दौरान इसमें धार्मिक माननेता है कि इस समय कोई शुब कारे संपन नहीं किये जाते है और घर में किसी भी तरह की कोई नई वस्तु की खरीदारी करना भी अशुब माना जाता है। विशेश रूप से इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि इस दोरान उन्हें अपनी दारी नहीं बनानी चाहिए ना ही बाल कटवाने चाहिए शास्त्रों में इस बात का उल्लेक है कि श्राथ पक्ष में पुरुशों को भूल कर भी दारी मूच नहीं कटवाने चाहिए ना ही पित्रों आपसे नाराज हो सकते हैं, इसके साथ ही आपको धन की हानी भी हो सकती है पित्रिपक्ष के दौरान घर पर ही बनाए गए सात्विक भोजन से अपने पित्रों को भोग। कभी भी शाम राज सुबह या अंधेरे में श्राध कर्म नहीं करने चाहिए कि पित्रिपक्ष में गायों, ब्राह्मनों, कुतों और चीटियों को भोजन। कहारी भोजन भी नहीं करना चाहिए ना ही प्याज लसुन का भोजन। करना चाहिए श्राध कर्म के दौरान अगर आप जनेव पहनते हैं तो पिंदान के दौरान। उससे बिना पहने हुए बिना इस्तेमाल किये हुए कपड़े का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। पित्रिपक्ष में श्राध करने वाले विक्ति को ब्रम्चरे का सक्ती से पालंग करना चाहिए पित्रिपक्ष में कुछ चीजे खाने से भी मना किया गया है जैसे कि चना दाल जीरा काला नमक लौकी खीरा सरसों का साग प्याज लहसुन मीट अंडा आदी नहीं खाना इसके साथ ही इस दोरान डियोडरेंट या फिर परफ्यूम लगाने से भी बचना चाहिए श्राध पक्ष के दोरान शरीर पर तेल या साबुन भी नहीं लगाना चाहिए महिलाओं को ना खून और बाल भी नहीं काटने चाहिए श्राध पक्ष के दोरान क्रीम पाउडर भ अपने पूर्वजों का श्राध ध्यातो अपने घर पर बैठ कर करें या फिर किसी धार्मिक स्थल पर जाकर या सारवजनिक मंदर पर जाकर आप अपने पूर्वजों का श्राध कर सकते हैं लेकिन किसी अन्ने के घर पर जाकर अपने पूर्वजों का श्राध ना करें जी कि शास्त्रों के अनुसार श्राध पक्ष के दौरान अगर कोई विक्ती इन नेमों का पालन नहीं करता तो तमाम दुखों और तकलीफों से गुजरना पड़ता है, उसके पित्रों को शांती नहीं मिलती है, तो आए अब जानते है, श्राध पक्ष के दौरान ऐसे कौन से काम ह जिन्हें करने से पित्रों का आशीरवाद मिलता है आपको हम कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे है जिन उपायों को अगर आप पित्रिपक्ष के दौरान करेंगे तो आपको अपने पित्रों का आशीरवाद अवर्शे ही प्राप्थ होगा कहते हैं घर हो या व्यापार स्थल पित्रों की हंस्ती मुस्कुराती हुई तस्वीर लगानी चाहिए लेकिन ध्यान रखे तस्वीर हमेशा दक्षिन पश्चिम की दीवार या कौन पर ही लगाए इससे पित्रों का आशीरवाद मिलता है, दिन की शुरुआत करते समय सबसे पहले पि उसी मना ना कभी भी ना भूले इस दिन कोई, ना कोई आयोजन जरूर करे भले ही छोटा सा ही करे लेकिन उन्हें याद जरूर करे साथ ही उनकी यादे की खाना और मिठायां भी बाटी इससे उनकी कृपा सदैवाप पर बनी रहेगी पित्रों को प्रसंद करने के लिए आ पित्रों को प्रसंद करने के लिए अधिक से अधिक दान करे जाहे तो धन या किसी अन्य वस्त्रिया जरूरत की वस्तूओं का दान भी दे सकते हैं इससे पित्रों को शांती मिलती है और वे प्रसंद होते हैं पित्रिपक्ष में रोज पित्रों के निमित जल जो काले तिल और पुष्प के साथ पित्रों का तरपन करने से पित्री प्रसन होते है और पित्री दोश दूर होते है पित्रिपक्ष में अपने पित्रों के नाम से श्रीमत भागवत गीता और गरुल पुरान का पाठ करने से पित्रों को शांती प्राप्थ होती है कि पित्रिपक्ष के दौरान रोजाना सुबह स्नान करने के पश्चा पित्रों भी नमह इस मंत्र का जाप अवश्य ही करे ऐसा करने से पित्रों की आत्मा को शांती मिलती है और पित्रों को प्रसन होते है इसके साथ ही पित्रों की प्रसनता के लिए पित्रिपक्ष में श्री गीता जी का भी पाथ हवशे करना चाहिए दोस्तों इन छोटे छोटे उपायों को पित्रिपक्ष के दौरान करने से पित्रों की आत्मा को शांती तो मिलती है इसके साथ ही पित्रों का आशीरवाद प्राप्थ होता है पित्रों के आशीरवाद से सभी काम निर्विघन पूरे हो जाते है और घर में सुक स्मृध्धी आती है उम्मीद है आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा